जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2021 में हरितालिका तीज व्रत 9 सितंबर को मनाई जा रही है। उसमें पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा, पारण का शुभ मुहूर्त क्या होगा, सरगी खाने का सही समय क्या होगा। साल 2021 के हरितालिका तीज व्रत के शुभ मुहूर्त से जुड़ी हम संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को जो आने वाली तीज है, उस जिसे हरितालिका तीज कहा जाता है, वो महिलाओं के लिए सबसे कठिन व्रतों में गिनती होती है। यह एक ऐसा व्रत है जिसे सुहागिन महिलाओं के अलावा कुमारी कन्याएं भी रखती है। हरितालिका तीज पर भगवान शिव, माता पार्वती तथा भगवान श्री गणेश की पूजा अर्चना की जाती है। इस दिन सुहागिनें निर्जला व्रत रखकर पति की लंबी उम्र की कामना करती है। हरितालिका व्रत निराहार और निर्जला रहकर किया जाता है। मान्यता अनुसार इस व्रत के दौरान महिलाएं सुबह से लेकर अगले दिन सुबह सूर्योदय तक जल ग्रहण नहीं करती। सुहागिन महिलाएं 24 घंटे तक बिना अन्न और जल के हरितालिका तीज का व्रत रहती है। हरितालिका तीज व्रत वाले दिन सबसे पहले काली मिट्टी या बालू से भगवान शिव, पार्वती और गणेश की प्रतिमा बनाई जाती है। शुभ मुहूर्त देखकर एक चौकी या पाटे पे लाल वस्त्र बिछाकर उस पे प्रतिमा की स्थापना की जाती है, कलश स्थापना किया जाता है तथा विधि विधान से पूजा अर्चना किया जाता है। भगवान शिव को अंगोछा या वस्त्र अर्पित करें, माता पार्वती को भी वस्त्र और सुहाग की पिटारी अर्पित किया जाता है। विधि विधान से पूजा करने के बाद हरितालिका तीज व्रत की कथा सुनी एवं पढ़ी जाती है। इसके बाद गणेश जी की आरती, भगवान शिव की आरती, माता पार्वती की आरती की जाती है। हरितालिका तीज व्रत वाले दिन रात्रि जागरण करना होता है। अगले दिन सुबह प्रातः स्नान आदि से निवृत्त होकर पुनः पूजा अर्चना की जाती है, आरती की जाती है। उसके बाद ककड़ी एवं हलवे का भोग लगाया जाता है, माता पार्वती से सुहाग लिया जाता है। उसके बाद व्रत का पारण किया जाता है। अब चलिए मुहूर्त की बात कर लेते हैं। हरितालिका तीज व्रत वाले दिन प्रातःकाल मुहूर्त सुबह छः बजकर दो मिनट से लेकर आठ बजकर बत्तीस मिनट तक है। वहीं प्रदोष काल का शुभ मुहूर्त है छः बजकर तैंतीस मिनट से लेकर आठ बजकर इक्यावन मिनट तक। वहीं सरगी खाने का समय क्या होगा, तो आपको बता दें कि सरगी खाने का समय चूँकि व्रत सूर्योदय से लेकर अगले दिन सूर्योदय तक होता है, तो सरगी आपको सूर्योदय से पहले खाना होता है, लेकिन बेहतर होता है कि सरगी आप ब्रह्म मुहूर्त में चार बजे तक खा ले तो अच्छा रहेगा।
अब पारण का शुभ मुहूर्त क्या होता है? तो पारण आपको अगले दिन करना होता है, व्रत के अगले दिन, वो भी सूर्योदय के बाद। तो आपको बता दें कि पारण 10 सितंबर को करना होगा। 10 सितंबर को सूर्योदय का समय सुबह छः बजकर चार मिनट पे है, तो इसके बाद आप व्रत का पारण कर सकते हैं। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।